हलो दोस्तों आप लोग कैसे हैं आप लोग बहुत अच्छे हैं नमस्कार तो आज हम जा रहे हैं देखिए हमारा खरबूज है तो आप लोग देखिए हम कैसे इसका जूस बनाएंगे यह हमारा दो किलो का खर्बूज है अब इसको हम बीच में चाकू के मदस से काट लेंगे यह देखिए हमने दो भाग में कर दिया है अब इसका एक भाग जो है इसको हम चम्मच के सहारे इसका गुद्धा ऐसे निकाल लेंगे देखिए यह देखिए तो इसी तरह हम यह हमारा जार है इसी जार में हम निकाल करके रखेंगे तो देखिए आप लोग कितने अच्छे से इसका जूस जो है चम्मच के सहारे इसका जूस नीचे भी नहीं गिरा और इसका जो पका हुआ भाग धालाल बुद्धा वो हम चम्मच ऐसे देखिए कितने अच्छे से निकाल लिए सारा तो आप लोग ऐसे बनाईएगा जूस चम्मच के सहारे निकाल लिएगा ताकि इसका जूस बेश्ट नहीं हो और इसी में इसका रख रह जाए कि अच्छे से हमारा जूस निकल गया तो अब हम इसको शारा ऐसे देखिए कितने कितने जूस जूसर यह देखिए नीचे गिर रहा है तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे तो अब हम इसमें चीनी डाल देंगे चीनी मान की चलिए एकी तीन चीम मच जादे नहीं क्योंकि यह मीठा पुद्र होता है और अब इसको हम पीछ लेंगे तो देखिए हम दिखाते यह दिखे कितना अच्छा तो इसको हम छान लेंगे ताकि इसका जो बीज होगा वो छना जाएगा तो यह हमारा देखिए छोटा सा भगोना है इसी में हम छन्नी से छान लेंगे देखिए हमने कितने अच्छा से इसका सारा जो है कुद्र निकाल दिया कि वहली इसका बीज बीज बचा है तो अब हम इसको एक गिलास में रखेंगे यह सारा देखिए इसका माल नेकल गया कितनी अच्छे से जितना भी इसका घुदा था दोस्तों तो यह हमारा दोनों गिला से देखिए तो इसमें हम आई डाल दे रहे हैं इसे हमारा छंदा छंदा खुबच्ची तरह बनेगा और इसमें भी डाल दे रहे हैं आप इसमें हम जूस को डाल देंगे देखिए अब देख लीजिए आप लोग की मार्केट का फेल है ये मिलावटी नहीं है ये पेवर नेचुरल है आप लोग देख लीजिए कि इतना अच्छा और आप अपने बच्चों को अपना भी बना के जरूर इसको पीजिए गा ये हमारा दावा है कि 100% आप लोग को हमारे रेश्पी पसंद आएगा तो अब हम आप लोग को सर्व करके दिखाएंगे तो आप लोग जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब और लाइक करें आप लोग का एक लाइक और केमेंट हमारे लिए बहुत माइने रखता है तो एक लाइक हमारा बन जाएगा तो प्लीज आप लोग से दिखोष्ट है कि थाइंक यू धन्यवाद